इस दुनिया में बहुत सारी चीजें इसी धर्ती से एक्जिस्ट करती हैं लेकिन फिर भी अंसुलजी हैं। हम सभी जानते हैं इस दुनिया में बहुत सी भासाएं और बहुत सी लिपिया हैं जिनको हम समझते हैं। परन्तु फिर भी बहुत सी ऐसी भासाएं वो लिपियां हैं जो धरती में एक्जिस्ट तो करती हैं परन्तु हमारी सोच से परे हैं। ऐसी ही एक किताब है वाइनिक मैनिविस्क्रिप्ट जिसकी लिपि को हम देख दो सकते हैं परन्तु समझ नहीं सकते। जो कि बहुती रहस्यमई है इस लिपि को विश्वकी सबसे ज़्यादा मिस्टिरियस लिपि का दरजा दिया गया है। इस लिपि का नाम एक बुग डिलर के नाम पे रखा गया है जिसका नाम विल्फिर्ट वाइनिक था। इस बुक को उसने 1912 में खरीदा था। इस किताब में अभी 240 पन्ने मौजूद हैं परन्तु इस किताब के कुछ पन्ने गायव हैं जो कि कोई नहीं जानता ये कैसे गायव हुए। जहां तक हमें पता है इस किताब का उपयोग पौधों तथा चिकिस्सा परियोजनों के लिए किया जाता होगा। जो कि इस किताब में बने रंग विरंगी चित्रकला को देखनी से लगता है। इस किताब में हमें बिन बिन आकरतियों के पेड़ अजीवों गरीब चित्र देखनी को मिलते हैं जिसमें से सायद ही कुछ इस धर्ती पे मौजूद हो। हम इस किताब की लिपी वह भासा को नहीं पढ़ सकते हैं। इसलिए इस किताब में क्या लिखा है यह समझना बहुत ही कटिन है। इस किताब को समझने की कोशिस बहुत से लोगों ने की है यहां तक कि कई बिरिटिस और अमेरिकन कोड ब्रेकर भी इसे समझ नहीं पाए कई बैग्यानिक्यों वो क्रिश्टोगाफर ने इसे समझने की कोशिस की है पर कोई भी इसे समझ नहीं पाया इस किताब को छे भागों में बाटा गया है और प्रतेग भाग अलग दलग चीज़ों के बारे में बताता है अगर हम पहले हिस्से की बात करें तो वह हमें बायोलोजी से रिलेटेड करता है इस भाग में मनिशे की आकर्तियां मुनिश्य की बॉडी पार्ट आदी को दिखाया गया है अगर हम दूसरे भाग की बात करें तो वह ऐस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड है क्योंकि इस भाग में हमें चांद, तारे, विविन, तारा मंडल दिखाये गये है तीसरा भाग कॉस्मोलोजी से रिलेटेड है जो एस्ट्रोनॉमी का ही पार्ट है जिसमें हमें मून, इस्टार, सन देखने को मिलते है चौता भाग पेड़ पौदों से रिलेटेड है यानि कि यह वानस्पति विज्ञान को पर्दिसित करता है इसी भाग में विभिन परकार के पेड़ पौधों के आकरतियां बनी है पांचवा भाग आयरवेट से रिलेटेड है जिससे हमें विभिन परकार की जड़ी बूटियों के बारे में बताया गया है और आकरी भाग में कोई डाइग्राम नहीं है बस सिर्फ लिखा गया है सायद इसमें राइटर ने अपने बारे में लिखा हो या हो सकता है उस समय के जीवन के बारे में कुछ लिखा हो या उस टाइम बनने वाली रेसिपी के वाने में कुछ लिखा हो यह कहना तो मुश्किल है कि हम इसको कभी समझ पाएंगे भी या नहीं क्योंकि इतने सालों से कई लोग इसे समझने की कोशिस कर रहे हैं पर कोई कुछ नहीं समझ पाया आखिर इस किताब में ऐसा क्या लिखा है और इसके पंने कहां गायव हो गए इसलिपी को हम कभी समझ पाएंगे या नहीं इसका जवाब तो हमें बहुश ही दे सकता है इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में इस किताब को लेकर कोई ने कोई विचार जरूर आया होगा मैं चाहता हूँ आप अपने विचार कमेंट सेक्षन में जरूर लिखे